Hello students, welcome to Shubham lecturer channel. तो स्टूडेंट, इस video में हम ठोस अवस्था चैप्टर का पार्ट फोर के बारे में डिस्कस करेंगे। इस video में हम देखेंगे कि शाटकी दोष क्या होता है और फ्रेंकल दोष क्या होता है, इसका definition, example और इसे हम चित्र के साथ समझेंगे। तो इससे पहले मैंने तीन video बनाए हैं, अगर आपने उन तीनों को नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Part-1 2 3 करके आप लोग जाकर देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट video है और ये आपका फर्स्ट चैप्टर है। तो इस video में हम देखेंगे शाटकी दोष की परिभाषा, उदाहरण, चित्र और फ्रेंकल दोष का। तो देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं शाटकी दोष, जिसे इंग्लिश में कहते हैं schottky defect. ऐसे आप लोग स्पेलिंग लिखिएगा। तो देखिए है क्या, वह दोष जो क्रिस्टल में धनायन तथा ऋणायन के समान संख्या में अपने स्थानों से लुप्त होने के कारण निर्मित रिक्त स्थानों के कारण होता है, शाटकी दोष कहलाता है। ये तो था definition, जो कि आपको ऐसे नहीं याद होगा, जब आपको मैं चित्र की सहायता से समझाऊंगा तो आपको और भी अच्छे से याद हो जाएगा। तो देखिए, हम बात कर रहे हैं ठोस की, तो ठोस में क्रिस्टल पाए जाते हैं, क्रिस्टल में धनायन और ऋणायन पाए जाते हैं। तो जब धनायन और ऋणायन किसी क्रिस्टल में से समान संख्या में गायब हो जाएं तो वहां पर जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम कहते हैं शाटकी दोष। अब चलिए इसके बारे में डिस्कस करते हैं आगे हम लोग। तो इसे चित्र की सहायता से समझने से पहले हम इसका example देख लेते हैं कि शाटकी दोष का example क्या है। तो इसका example है NaCl, जिसे हम लोग कहते हैं sodium chloride, CsCl caesium chloride, ठीक है, और KCl यानी कि पोटेशियम क्लोराइड आदि ETC, ठीक है। इन सभी में से किसी को आप लिख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। तो अब देखिए हम इसे चित्र के साथ कैसे समझेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बना लेते हैं क्रिस्टल जालक। तो देखिए कुछ इस प्रकार से हमने यहाँ पर बनाया है, ठीक है। आपको भी ऐसे बना लेना है। एक मैं बनाऊंगा सिंपल और एक मैं बनाऊंगा जिसमें क्रिस्ट ये दोष पाया जाएगा, ये वाला schottky दोष, ठीक है। तब आपको और भी अच्छे से समझ में आएगा। देखिए क्या है, यहाँ पर धनायन है, यहाँ पर ऋण आयन है, यहाँ पर धनायन है, यहाँ पर ऋण आयन है, यहाँ पर धनायन है, ठीक है, यहाँ पर ऋण आयन है, यहाँ पर धनायन है, ऋण, ऐसे आप लोगों को बना लेना है, ऋण धन ऋण, ठीक है। इस प्रकार से मैंने बनाया। ये एक क्रिस्टल है, क्रिस्टल जालक है जो आपका ऊपर दिख रहा है, ये एक क्रिस्टल जालक है, ठीक है। मैंने आपको इससे पहले भी जो दोष पढ़ाया उसमें मैंने आपको बताया था। तो देखिए क्रिस्टल जालक में ही क्या होते हैं, जालक बिंदु होते हैं जिन पर अवयवी कण उपस्थित होते हैं। अवयवी कण जैसे आयन, अणु, परमाणु। तो देखिए यहाँ पर जो है धन आयन और ऋण आयन उपस्थित हैं, तो इनको भी हम अवयवी कण ही बोलेंगे, ठीक है। तो ये अवयवी कण के ये सभी भाग हैं। तो देखिए धन आयन है, ऋण आयन है, धन आयन है, ऋण आयन है, धन आयन है। तो ये एक क्रिस्टल जालक है जिसमें सभी आयन उपस्थित हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम इसे इस तरह से भी कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर हम इसे इस तरह से भी कर सकते हैं, चाहे तो मतलब इस, इस क्रिस्टल जालक बिंदु में ये सभी आयन उपस्थित हैं, इसको हम लोग यहाँ पर दर्शा सकते हैं। ठीक है, थोड़ा आप और अच्छे से बनाइएगा, इन सभी को दूर दूर बनाइएगा, ये मैं आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ। तो देखिए इस प्रकार से, ठीक है, इस प्रकार से ये सब उपस्थित हैं। अब देखिए होता क्या है, जब शाटकी दोष होगा तो कैसे होगा, धनायन ऋणायन, धनायन ऋणायन और धनायन, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा, ऋणायन धनायन धनायन ऋणायन। अब उसके बाद में आपका क्या होगा, धनायन, ठीक है, ऋणायन, और यहाँ पर आपका हो जाएगा ऋण आयन एंड धनायन। अब देखिए डिफरेंस क्या, आप लोग इसको ऐसे कर सकते हैं जो मैंने आपको बताया इस प्रकार से, ठीक है, धनायन ऋणायन दोनों में भी मैं डिफरेंस आपको समझाऊंगा कि क्या इन दोनों में अलग है। इस प्रकार से मैंने बताया आपको, ठीक है। अब देखिए है क्या यहाँ पर, ये जो है ये एक सिंपल वाला है, इसमें कोई भी दोष नहीं है इस समय। ये क्या है, इसमें डिफेक्ट है। कौन सा डिफेक्ट है, schottky defect है। schottky defect में मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया कि जो क्रिस्टल में धनायन तथा ऋणायन के समान संख्या में, देखिए यहाँ पर धनायन के बाद ऋणायन होना चाहिए था, यहाँ पर देखिए ऋणायन है, ठीक है, और यहाँ पर ऋणायन गायब है। यहाँ पर देखिए धनायन ऋणायन और यहाँ पर धन आयन होना चाहिए था, देखिए यहाँ पर है और यहाँ पर गायब है, यानी कि एक धन ऋण आयन यहाँ पर गायब है और यहाँ पर एक धन आयन गायब है, यानी कि दोनों के समान संख्या में एक, एक ऋण आयन गायब है तो एक ही धनायन गायब है। तो जब किसी क्रिस्टल जालक में से समान संख्या में धनायन तथा ऋणायन अपने स्थान से लुप्त होंगे तो वहां पर शाटकी दोष उत्पन्न हो जाएगा, ठीक है। जैसे एक ही धनायन गायब है, एक ही ऋणायन गायब है, तो यहाँ पर शाटकी दोष उत्पन्न हुआ है, ठीक है। कहीं भी गायब हो सकता है, कोई जरूरी नहीं यहीं यहीं पर हो, कहीं भी गायब हो सकता है, ठीक है। जब समान संख्या में दोनों गायब होंगे तभी यहाँ पर शाटकी दोष उत्पन्न होगा। समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको और भी बता देता हूँ कि इसकी खोज जो थी, की थी उन्होंने, वो किसने की थी। तो इसकी खोज जो की थी वो वाल्टर हरमान, ठीक है, शाटकी, इन्होंने जो है शाटकी दोष की खोज की थी। देखिए शाटकी लास्ट में आ गया, तो इससे कुछ आइडिया आप लगा सकते हैं कि इन्होंने अपने नाम पर इस दोष को रखा था, ठीक है, वाल्टर हरमान शाटकी। समझ में आया। कब की थी इसको भी जानना आपके लिए जरूरी है। तो उन्होंने की थी 1930 में, सन 1930 में, ठीक है, इसकी खोज की थी। समझ में आया? तो समझ में इतना आपको आ चुका होगा कि शाटकी दोष क्या होता है। जब धनायन और ऋणायन समान संख्या में अपने स्थान से लुप्त होंगे तो वहां पर शाटकी दोष उत्पन्न होगा। Example sodium chloride, C S C L, K C L। और मैंने आपको चित्र के साथ समझाया, यहाँ पर ऋणायन गायब है, यहाँ पर धनायन गायब है, दोनों बराबर संख्या में गायब हैं, तो यहाँ पर शाटकी दोष होगा। इसकी खोज वाल्टर हरमान शाटकी ने की थी सन 1930 ईस्वी में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग देखेंगे दूसरा दोष अपना, जो कि मैंने आपको बताया था कि फ्रेंकल दोष मैं बताऊंगा। यहाँ पर देखिए फ्रेंकल डिफेक्ट, तो चलिए डिस्कस करते हैं। तो देखिए दोस्तों, फ्रेंकल डिफेक्ट क्या होता है, फ्रेंकल दोष। पहले आप डेफिनेशन को समझने की कोशिश कीजिए, चित्र मैं समझा दूंगा और इसके भी खोजकर्ता का नाम मैं आपको बताऊंगा और पीडीएफ भी आप लोग डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, देखिए क्रिस्टल जालक में किसी आयन के अपना जालक बिंदु क्षेत्र छोड़कर अंतराकाशीय स्थल ग्रहण करने के कारण उत्पन्न हुआ दोष फ्रेंकल दोष कहलाता है। यानी कि क्या होगा, क्रिस्टल जालक में किसी आयन, कोई आयन अगर अपना जालक बिंदु छोड़कर अंतराकाशीय स्थल पर चला जाए या फिर रिक्त स्थान में चला जाए तो वहां पर फ्रेंकल दोष उत्पन्न होगा। अंतराकाशीय स्थल मैंने आपको बताया था अंतराकाशीय दोष में, तो वो वीडियो आप लोग जाकर देख लीजिएगा, वो Part-3 video है। देखिए क्या है, मुख्यतः ये आयनिक यौगिकों का अंतराकाशीय दोष है, यानी कि इसे हम आयनिक यौगिकों का अंतराकाशीय दोष भी कह सकते हैं। ठीक है, क्योंकि अंतराकाशीय स्थल में चला जाता है। समझिए, अभी मैं, अब मैं आपको इसका एग्जाम्पल बता देता हूं। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट, इसको समझने से पहले आपको एक, एक टॉपिक मैं और बताना चाहूंगा जो कि छूट गया था। शाटकी दोष जो होता है, शाटकी दोष, ठीक है, जो मैंने अभी आपको पढ़ाया शाटकी दोष। अगर किसी क्रिस्टल जालक में, ठोस में शाटकी दोष हो जाता है किसी पदार्थ में, ठीक है, तो शाटकी दोष से जो होता है घनत्व तो कम हो जाता है, घनत्व तो कम। कैसे? सिंपल है, बहुत ही ज्यादा सिंपल है। देखिए इसमें धनायन ऋणायन सभी थे, जब दो, एक धनायन और एक ऋणायन या फिर दो धनायन दो ऋणायन समान संख्या में दोनों गायब हो जाएंगे कहीं, तो सिंपल है इस क्रिस्टल जालक का द्रव्यमान कम हो जाएगा, भार, ठीक है, और जब द्रव्यमान कम हो जाएगा तो घनत्व भी कम हो जाएगा, क्योंकि घनत्व बराबर द्रव्यमान बटा आयतन होता है। मैंने आपको बताया था घनत्व जो होता है वो अनुपाती होता है द्रव्यमान के, यानी कि द्रव्यमान अगर घटेगा तो घनत्व भी घटेगा, द्रव्यमान बढ़ेगा तो घनत्व भी बढ़ेगा। ठीक है, तो ये समझ में आया, घनत्व भी इसका कम होता है शाटकी दोष का। ये जानना आपके लिए जरूरी है, पूछा जा सकता है। तो अब देखिए हम समझते हैं यहाँ पर फ्रेंकल दोष। फ्रेंकल दोष क्या होता है? तो फ्रेंकल दोष मैंने आपको समझाया, इसका भी एग्जाम्पल मैं आपको समझा देता हूं कि इसका एग्जाम्पल क्या होगा। तो इसका एग्जाम्पल होगा जैसे A G C L, A G C L क्या है बच्चों? सिल्वर क्लोराइड, ठीक है। उसके बाद में Z N S zinc sulphide, और इसका एग्जाम्पल होगा ए जी वी आर यानी कि सिल्वर ब्रोमाइड। ए जी क्या है? सिल्वर है, ठीक है। ए जी आई कोई भी आप लिख सकते हैं, ये है आपका silver iodide, C A F two, ठीक है, ई टी सी। ये सभी आपके किसके एग्जाम्पल हैं? फ्रेंकल दोष के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। अब इसको मैं आपको चित्र के साथ इसको भी समझा देता हूँ। ठीक है, सबसे पहले तो मैं एक क्रिस्टल जालक दो छोटे छोटे बनाऊंगा इस प्रकार से, जैसे मैंने उसमें बनाया था, ठीक है। एक ये है और एक इस प्रकार से है, ठीक है। दोनों आप लोग अच्छे से बनाइएगा। अब देखिए होगा क्या इसमें। इसमें मैं पहले बना देता हूं आयन, जो कि मैंने उसमें भी बनाए थे, ठीक है। इस प्रकार से मैं दोनों में बना देता हूं। एक मैं बनाऊंगा सिंपल वाला, यानी कि जिसमें दोष नहीं होगा, और एक मैं बनाऊंगा जो कि फ्रेंकल दोष से, फ्रेंकल दोष जिसमें होगा, ठीक है। तो देखिए यहां पर आपका क्या है, धनायन, ठीक है, ऋण आयन, धनायन, ऋण आयन, धनायन, ऋण आयन, धनायन एंड ऋण आयन, और यहाँ पर भी धनायन, ऋण आयन, धनायन एंड ऋण आयन। तो देखिए अब आप समझिए इसको, क्रिस्टल जालक में किसी आयन के अपना जालक बिंदु छोड़कर, जालक बिंदु क्या होता है, देखिए ये तो एक जालक है जिसमें अवयवी कण है, और अवयवी कण जहां उपस्थित होते हैं, जैसे ये है तो इसको हम लोग जालक बिंदु कह सकते हैं, जहां पर अवयवी कण होते हैं उसे हम लोग जालक बिंदु कहते हैं, ठीक है। जब अवयवी कण कहीं चले जाते हैं तो इसका मतलब ये है कि वो जालक बिंदु को छोड़कर कहीं चले गए हैं, ठीक है। तो देखिए क्या है, जालक बिंदु छोड़कर अंतराकाशीय स्थल ग्रहण करने के कारण उत्पन्न हुआ दोष फ्रेंकल दोष कहलाता है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखते हैं जैसे धनायन, ठीक है, ऋण आयन, धनायन, ऋण आयन, धनायन, धनायन, ऋण आयन, धनायन, ऋण आयन, धनायन एंड ऋण आयन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक क्रिस्टल क्या हुआ है, यहाँ पर समझिए, एक क्रिस्टल जो है, एक जो आयन है वो उसने अपना स्थान छोड़कर इस बीच वाले स्थान पर वो आ गया है। जैसे देखिए यहाँ पर ऋण आयन था, ठीक है, ये एक सिंपल है, यानी कि इसमें कोई भी दोष नहीं है। और इसमें क्या है, ये एक शाटकी दोष से डिफेक्ट है, डिफेक्टिव डिफेक्ट इसमें है, ठीक है, यानी कि इसमें दोष है। तो देखिए समझिए, इसमें से एक आयन जो है माइनस आयन जो यहाँ पर था इसके अंदर, ठीक है, यहाँ पर देखिए है, तो ये जो अपना स्थान यहाँ से छोड़कर यहाँ पर अपने जालक बिंदु को छोड़कर अंतराकाशीय स्थल में आ गया है, तो ये जो होगा फ्रेंकल दोष से ग्रसित होगा ये क्रिस्टल जालक, ठीक है। तो समझ में आया, यहाँ पर आप डेफिनेशन को समझिए, किसी क्रिस्टल जालक में किसी आयन के अपना जालक बिंदु छोड़कर अंतराकाशीय स्थल ग्रहण करने के कारण उत्पन्न हुआ दोष फ्रेंकल दोष कहलाता है। तो देखिए एक सिंपल सा ये मैंने बनाया एक जालक जिसमें अवयवी कण है, ठीक है, जालक बिंदु पर। यहाँ पर क्या हुआ, इसमें से अवयवी कण निकल गया है, इसमें कोई भी आयन नहीं है, ठीक है, इसमें जो है कोई भी आयन इस समय नहीं है। तो इसमें से माइनस जो है ऋण आयन निकलकर इस बीच वाले स्थान पर आ गया है। जो बीच वाला स्थान है जहां पर आयन नहीं होते हैं उसे हम कहते हैं अंतराकाशीय स्थान, अंतराकाशीय स्थान, ठीक है। तो देखिए अंतराकाशीय स्थल ग्रहण कर लिया है ऋण आयन ने, इस, इस जालक बिंदु को छोड़कर ये यहाँ पर आ गया है बीच वाले रिक्त स्थान में। तो यहाँ पर क्या होगा, फ्रेंकल दोष होगा, ठीक है। या फिर अगर यहाँ पर एक धन आयन भी आ जाता, जैसे मान लीजिए यहाँ से एक धन आयन निकल गया, ठीक है, वो यहाँ पर आ जाए अंतराकाशीय स्थान में, तब भी वहां पर क्या होगा, फ्रेंकल दोष होगा। तो सिंपल है।
जब कोई आयन अपने जालक बिंदु को छोड़कर किसी अंतराकाशीय स्थान पर, अंतराकाशीय का मतलब कोई खाली स्थान पर आ जाता है, तो वहाँ पर क्या होता है, फ्रेंकल दोष उत्पन्न होता है। तो देखिए यहाँ पर ये आ गया है, ठीक है, तो यहाँ पर फ्रेंकल दोष है। तो ये बहुत ही सिंपल सा था जो कि मैंने आपको बताया। अब इसमें अगर पूछा जाए कि घनत्व इसमें परिवर्तित होगा या नहीं होगा, घनत्व, घनत्व देखिए क्या होता था, उसमें जो माइनस और प्लस आयन साथ में बाहर चले गए थे, तो जब बाहर चले गए तो क्रिस्टल का घनत्व तो घटेगा, ठीक है, जो मैंने आपको बताया था क्रिस्टल का घनत्व तो कम हो जाएगा। और इसमें क्या होगा, जब माइनस आयन इस क्रिस्टल अपने जालक बिंदु से निकलकर इसी क्रिस्टल जालक में रह गया, इसी क्रिस्टल जालक के अंतराकाशीय स्थान पर आ गया, खाली स्थान पर, तो इसमें क्या होगा, माइनस आयन का जो भार था, द्रव्यमान था, वो इसी क्रिस्टल जालक में रह गया। अतः क्या होगा, इसमें जो है घनत्व पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, घनत्व जो है अपरिवर्तित रहेगा, यानी कि कोई भी परिवर्तन घनत्व में नहीं होगा। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि कौन सा ऐसा दोष है जिसमें घनत्व अपरिवर्तित रहता है, तो वो है फ्रेंकल दोष, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, जब ऋण आयन यहाँ से निकला तो इसी क्रिस्टल जालक में ये खाली स्थान में आ गया, यानी कि कहीं बाहर नहीं गया, ना तो बाहर से कोई आया, तो ये क्रिस्टल जालक जो पहले यहाँ पर भार था वही इसका भी होगा, यानी कि कोई भी परिवर्तन इसके घनत्व में नहीं होगा, द्रव्यमान में नहीं होगा, ठीक है। तो ये सिंपल सा था, दोनों मैंने आपको बताया, फ्रेंकल दोष एंड शाटकी दोष। तो आई होप कि आपको ये अच्छे से समझ में आ चुका होगा। तो ऐसे आपको video मिलते रहेंगे पार्ट वाइज और टॉपिक वाइज, तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। फिजिक्स, केमिस्ट्री सभी सब्जेक्ट्स के video इस चैनल पर आपको प्रोवाइड होते रहेंगे। तो इस video में फ़िलहाल इतना ही, आप लोग तैयारी करते रहिए। चित्र आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा। पीडीएफ मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। और उन तीनों video को देखना मत भूलिएगा जो कि मैंने इससे पहले इस चैप्टर के पढ़ाए हैं। तो थैंक यू स्टूडेंट्स।